नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग आपके लिए international relations का वन ईयर current affairs का कंप्लीट क्रैश कोर्स पेश कर रहे हैं। तो उसी पर्टिकुलर सीरीज में आपके लिए आज हम पेश कर रहे हैं सेट नंबर थ्री। अगर आप लोगों ने अभी तक सेट नंबर वन और सेट नंबर टू को नहीं देखा है और देखने में रुचि रखते हैं तो हमने आपके लिए एक कंप्लीट डेडिकेटेड प्लेलिस्ट को तैयार किया हुआ है, जिसको कि आप लोग जाके एक्सेस कर सकते हैं। और उस प्लेलिस्ट में केवल international relations ही नहीं बल्कि इसके अन्य कई सारे और सब्जेक्ट्स हैं, which includes economy, which includes polity, which includes environment and science and tech जैसे और भी सब्जेक्ट्स हैं जो कि कवर करवाए गए हैं। पूरी फुल लेंथ डिटेल में उनको कवर करवाया गया है, विशेष रूप से जो आने वाला 2021 का UPSC का प्रीलिम्स का एग्जामिनेशन है। तो दोस्तों, आज के इस सेट में यानी कि सेट नंबर थ्री में मैं आपके साथ कवर करने वाला हूं कुछ विशेष आपके international relations से जुड़े हुए टॉपिक्स जो कि डील करते हैं इंडिया और वेस्टर्न कंट्रीज के साथ। वेस्टर्न कंट्रीज में प्रमुख रूप से हमने जो कवर किया है वो एक तो अमेरिका का देश कवर किया है और साथ ही में यूरोपियन यूनियन का जो संघ है उसको भी यहाँ पे कवर करवाया गया। तो जो भी चीजें यहाँ पे गठित हुई हैं इंडिया और यूएस के बीच में, जो भी चीजें इंडिया और ईयू के बीच में हुई हैं, उनको कवर करवाया जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. इस लेक्चर की पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। अगर आप लोग मुझसे संपर्क में आना चाहते हैं तो मेरी व्हाट्सएप की डिटेल्स यहाँ पे शेयर करी हुई हैं, आप उसके माध्यम से मुझसे संपर्क में भी आ सकते हैं। ऑल्सो अगर आप लोग मुझसे जुड़ना चाहते हैं Unacademy की ऐप के ऊपर, वो भी आप मुझसे कर सकते हैं यूजिंग दिस पर्टिकुलर हैंडल, जहां पर आपको मेरी प्लस क्लासेस की और आपको मेरी Special Classes की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि यदि आप लोग Unacademy से अपनी तैयारी को एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में शुरू करना चाहते हैं तो ध्यान रखिएगा कि Unacademy आपके लिए लाया है सब्सक्रिप्शन वाला एक मॉडल, जिसमें कि अगर आप एक साल का कोर्स खरीदते हैं तो आपको पड़ता है 49.5 का, दो साल का कोर्स खरीदते हैं तो 72,000 का पड़ता है। लेकिन इसके ऊपर आपको अगर डिस्काउंट लेना है तो मेरा कोड इस्तेमाल करते हुए आप डिस्काउंट ले सकते हैं और कोड का नाम है ANIUPSC, जिसके चलते आपको 10% का सीधा सीधा डिस्काउंट मिलेगा और साथ में मेरी पर्सनल गाइडेंस आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। आपको मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करूंगा और आपके घर तक 20 बुक्स हैं जो कि पहुंचवाई जाएंगी, जो कि हार्ड फॉर्मेट में डिपेंडिंग अपॉन योर मीडियम कि आप हिंदी मीडियम से हैं या इंग्लिश मीडियम से हैं, वो आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ध्यान रखिए, अगर आप लोग 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो एक साल का खरीदिए, अगर आप लोग 2023 की तैयारी कर रहे हैं तो दो साल का खरीदिए, और अगर अभी आप लोग कॉलेज में केवल शुरू किया है तो आप लोग तीन साल के मॉडल के लिए भी जा सकते हैं। इसमें अगर आप चाहते हैं कि आपको एक पर्सनल कोर्स दिया जाए और आपकी मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस भी हो तो उस केस में आप लोग आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए भी जा सकते हैं। कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो कि केवल ऑप्शनल की तैयारी करना चाहते हैं Unacademy से, तो वो भी आप कर सकते हैं using my referral code ANIUPSC। आपको यहाँ पर भी 10% का डिस्काउंट अवेलेबल करवा दिया जाएगा। ऑल्सो कई सारे नए बैचेस हैं जो कि कल यानी कि 22 सितंबर से शुरू होने वाले हैं। ऑल्सो यहाँ पर कई सारे अन्य बैचेस ऐसे भी हैं जो कि मैंने आपके लिए पेश किए हैं, इनको भी आप लोग जाके रेफर कर सकते हैं।
राइट, तो एज आई टोल्ड यू, इस पर्टिकुलर, अ, आने वाले, अ, लेक्चर में हम आपके लिए कवर करने वाले हैं इंडिया और वेस्ट यानी कि यूएसए और ईयू के साथ जुड़े हुए कई सारे सम-, अ, सवाल। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। Consider the following statements about the Abraham Accords. इस साल काफी ज्यादा सुर्खियों में थे और इस साल ये इंपॉर्टेंट भी बन जाते हैं बिकॉज जो आपका इजराइल और गाजा के बीच में, इजराइल और गाजा पट्टी के बीच में जो इतनी भारी लड़ाई हुई उसके चलते अब्राहम एकॉर्ड्स की इंपॉर्टेंस और भी बढ़ जाती है। ये क्या चीज है इसको देख लेते हैं। इट इज अ पैक्ट, ये एक समझौता है between Israel, United Arab Emirates यानी कि UAE and Bahrain, and it is mediated by China. It is the first Arab Israeli peace deal in 26 years. तो यहां पर आपको ध्यान देना है कि जो अब्राहम एकॉर्ड्स हैं ये बेसिकली इजराइल के अरब की कुछ कंट्रीज के साथ साइन किया गया एक समझौता है। इतना पार्ट तो बिल्कुल सही है कि इसमें यूएई और बहरीन ने मिलकर के इस समझौते को साइन किया है with the country of Israel. आपको बताना चाहूंगा कई सारे अरब देश ऐसे हैं, इनफैक्ट अधिकतर अरब देश ऐसे हैं जो कि इजराइल के साथ किसी प्रकार के डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं रखते हैं। इनका एक काफी लंबी चौड़ी हिस्ट्री है, आपने वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि क्यों ये लोग संबंध नहीं रखते हैं। लेकिन यूएई और बहरीन ने अब यूएसए के द्वारा मीडिएटेड एक अब्राहम एकॉर्ड्स को साइन कर लिया है, जिसके चलते अब इजराइल और यूएई और इजराइल और बहरीन दोनों के आपसी संबंध को स्थापित किया जाएगा। जब हम बात करते हैं आपसी संबंधों की तो यहां पे क्या-क्या होता है दोस्तों, इसमें आते हैं डिप्लोमेटिक रिलेशन। सबसे पहली बात तो इजराइल और यूएई एक दूसरे के देशों में क्या भेजने वाले हैं, सबसे पहले तो वो एम्बेसडर्स को भेजेंगे यानी कि अपने डिप्लोमेट को भेजेंगे। उसके बाद यहां पर जो एम्बेसीज होती हैं जहां पर वो डिप्लोमेट जाके बैठेगा उस पर्टिकुलर एम्बेसी को स्थापित भी किया जाएगा। तो ये सब चीजें होती हैं डिप्लोमेटिक रिलेशंस में। पॉइंट नंबर 1 इसलिए बन जाता है फॉल्स क्योंकि यहां पर चाइना का कोई रोल नहीं है, ये जो ब्रोकरेज करी गई है ये बेसिकली यूएसए के द्वारा करी गई है। It is the first Arab Israeli peace deal in the last 26 years. बिल्कुल सही बात है, पिछले 26 सालों में पहली बार अरब और इजरायली जो देश है दोनों के बीच में एक पीस डील को साइन करवाया गया है। हेंस आपका ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर ए आपका गलत है। आप यहां पे देख सकते हैं it is signed between Israel, UAE and Bahrain and it is mediated by the USA and not by China. ये पहला पीस डील है इन 26 इयर्स। इसके पहले भी कुछ अग्रीमेंट्स हुए हैं लेकिन वो जो अग्रीमेंट्स हुए थे आज से कई साल पहले हुए थे। जॉर्डन के साथ एक पीस पैक्ट साइन किया गया था इजराइल के द्वारा इन द ईयर ऑफ 1994 और इजिप्ट के साथ में भी एक पीस पैक्ट को साइन करवाया गया था इन द ईयर ऑफ 1979। आपको ध्यान होगा उस टाइम पे काफी ज्यादा जंगें चल रही थी 1960s में, 70s में, और फाइनली इजिप्ट ने यहां पर एक बहुत ही मेजर पैक्ट को साइन किया गया था जो कि वर्ल्ड हिस्ट्री में एक लैंडमार्क मूवमेंट भी माना जाता है। आप यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि यूएई और बहरीन अब क्या-क्या करने वाले हैं। बेसिकली पहली बात तो एम्बेसीज बनाई जाएंगी और साथ में एम्बेसडर्स को भी एक्सचेंज किया जाएगा। इसके अलावा कई सारे अन्य क्षेत्रों में भी यहाँ पे कोऑपरेशन और सहयोग किया जाएगा दोनों ही देशों के बीच में। When I am saying दोनों ही देश, तो इसका मतलब क्या है कि इजराइल और यूएई इंडिपेंडेंटली करेंगे और उसके बाद इजराइल और बहरीन जो है वो भी इंडिपेंडेंटली यहाँ पे करेंगे। आपका होमवर्क क्या है, आपको अपने मैप में जाके देखना है कि यूएई और बहरीन जो है ये बेसिकली आपके मैप में कहाँ पे लोकेटेड है। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है, Which of the following foundational agreements is or are signed by USA and India? दो सवाल ऑलमोस्ट सिमिलर लाइंस पे आपसे पूछने वाला हूं। क्वेश्चन नंबर टू ये वाला है कि यूएसए और इंडिया के बीच में जो साइन किए गए फाउंडेशनल अग्रीमेंट्स हैं वो कौन से कौन से हैं। Option number one, logistics exchange memorandum of agreement यानी कि LEMOA, communications compatibility and security agreement यानी कि COMCASA, the general security of military information agreement यानी कि जीएसओएमआईए जिसको कि जिस्मोआ भी कभी कभार कहा जाता है, basic exchange and cooperation agreement for geospatial cooperation जिसको कि बेका कहा जाता है। आपको बता दूं ये वाला बल्कि जो अग्रीमेंट है पिछले साल ही साइन किया गया था ट्रंप सरकार, जब ऑलमोस्ट तय हो चुका था कि ट्रंप वहां पे हार चुके हैं, उस टाइम पर जो टू प्लस टू का डायलॉग होता है इंडिया और यूएसए के बीच में, उस टाइम पर बेका अग्रीमेंट को साइन करवाया गया था, राइट। तो ये वन टू थ्री फोर चारों ही आपके बिल्कुल सही जवाब हैं, चारों ही जो हैं ये फाउंडेशनल अग्रीमेंट्स हैं जो कि इंडिया और यूएस के बीच में साइन करे गए हैं। इसकी डिटेल्स काफी इंपॉर्टेंट है कि इस पर्टिकुलर अग्रीमेंट को कब साइन किया गया था, किस अग्रीमेंट की कितनी वैधता है, किस कौन सा अग्रीमेंट क्या करता है। ये देखिए, India and USA has signed the landmark defence pact BECA. BECA का बेसिकली मकसद क्या है, जो कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि जियो स्पेशियल कॉपरेशन यानी कि जो आपका जियो स्पेशियल डेटा है वो एक दूसरे के साथ हम लोग साझा करेंगे। ये साइन किया गया था दो हज़ार बीस में, अक्टूबर के एंड की बात है। और ये मैं आपको बता दूं साइन कब किया गया था, टू प्लस टू का जो डायलॉग हुआ था। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि टू प्लस टू का डायलॉग इंडिया के कौन से कौन से मंत्री हिस्सा लेते हैं और यूएसए के कौन से कौन से सेक्रेटरीज हिस्सा लेते हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कॉमकासा जो है इसको साइन किया गया था दो हज़ार अठारह में, इसकी वैधता आने वाले दस साल के लिए है। लेमोआ को साइन किया गया था दो हज़ार सोलह में, ऑलरेडी UPSC सवाल पूछ चुका है। और जिस्मोआ को काफी साल पहले साइन किया गया था दो हज़ार दो में। कुल मिला के यूएसए के चार ही पैक्ट्स होते हैं जो भी उनकी मिलिट्री या फिर जो भी उनकी डिफेंस के क्षेत्र में कोई भी किसी कंट्री के साथ साइन कर सकता है। इंडिया ने यूएसए के साथ वो चारों पैक्ट्स को साइन करवा लिया है। अगली स्लाइड में मैंने आपको और जानकारी दी हुई है, इस पर वापस आऊंगा, लेकिन उसके पहले ये वाले सवाल को देखिए। ये देखिए, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। यहां पर बोला हुआ है कि जिस्मोआ का क्या यहाँ पे कंपोनेंट है, लेमोआ का क्या कंपोनेंट है, कॉमकासा का क्या प्रोविजन है और बेका का क्या प्रोविजन है। तो GSMOA allows the militaries to share the intelligence gathered by them, कि एक दूसरे एक दूसरे की जो मिलिट्रीज हैं, जो भी वो इंटेलिजेंस को यहाँ पे गैदर करती हैं, वो एक दूसरे के साथ साझा कर सकती हैं। LEMOA allows both countries to have access to each other's designated military facilities for refueling and replenishment. For example, उदाहरण के तौर पर मान लीजिए यूएसए का कोई बहुत बड़ा जो है जहाज है जो कि सडनली आ चुका है इंडियन ओशन के रीजन में, उनको तेल की आवश्यकता है तो वो इंडिया का कोई बेस होगा वहां पे आके वहां से तेल ले सकते हैं, या फिर उनको किसी और काम की जरूरत है तो वो इंडिया के बेस पे आके वहां पर उस काम को पूरा करवा सकते हैं। Same goes for India also. India मान लीजिए पैसिफिक ओशन में है या फिर इंडिया मान लीजिए अटलांटिक ओशन में है, जहां पर उसको जरूरत पड़ती है किसी यूएसए के बेस को इस्तेमाल करने की, तो वो कर सकता है, बिकॉज हमने यूएसए के साथ इस लेमोआ अग्रीमेंट को साइन किया हुआ है। COMCASA aims to provide a legal framework for the transfer of highly sensitive communication security equipment from the USA to the India. बिल्कुल सही बात है। And BECA allows India to use the geospatial maps of the USA. ये बात भी बिल्कुल सही है। इनफैक्ट कुछ ही दिन पहले हमने एक सेपरेट वीडियो भी बनाई थी जिसमें कि हमने चर्चा करी थी of the predator drones. Predator drones ऐसे ड्रोन्स हैं जो कि यूएसए के द्वारा काफी साल पहले बनाए गए थे, जिनको कि सी गार्डियंस भी कहा जाता है। और प्रेडेटर ड्रोन्स का अगर यूएसए किसी देश के साथ बेसिकली पैक्ट साइन करता है कि हम आपको ये बेचने वाले हैं या हम आपको ये देने वाले हैं, तो उस पर्टिकुलर कंट्री के साथ पहले यूएसए कॉमकासा साइन करता है। अगर कॉमकासा साइन नहीं होगा तो प्रेडेटर ड्रोन वहां तक नहीं पहुंच पाएगा। क्यों? क्योंकि प्रेडेटर ड्रोन के अंदर कई सारा सेंसिटिव कम्युनिकेशन सिक्योरिटी इक्विपमेंट लगाया जाता है। इसीलिए इस पर्टिकुलर सवाल में आपके चारों के चारों ऑप्शंस बिल्कुल सही हैं। आई थिंक आपको आइडिया भी लग गया है। और जानकारी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आके देख सकते हैं बेका का मतलब, मतलब क्या है, लेमोआ का मतलब क्या है, कॉमकासा का मतलब क्या है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं अलग से कि जिसमोआ को साइन किया गया था इंडिया के द्वारा 2002 में, और ये भी बेसिकली आपका कहीं ना कहीं मिलिट्री इंफॉर्मेशन को ही एक्सचेंज करने के लिए साइन करवाया गया था। लेमोआ आपको मैंने बता दिया है। कॉमकासा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो प्रेडेटर बी ड्रोन्स हैं ये कॉमकासा और बेका दोनों ही इसमें हेल्प करते हैं, ठीक है। कॉमकासा और बेका दोनों का ही काफी बड़ा रोल रहता है, जिसकी वजह से इंडिया प्रेडेटर बी ड्रोन्स को यूएसए से परचेस करने की आज बातचीत कर रहा है, राइट। अगला सवाल question number four, very very important. ये चीज सुर्खियों में थी पिछले से पिछले साल बहुत ज्यादा, और पिछले साल भी काफी ज्यादा सुर्खियों में रही कि आखिरकार इंडिया को यूएसए के द्वारा जीएसपी सिस्टम में से क्यों निकलवाया गया था। यहां पे आप देख सकते हैं it is a European Union trade programme designed to promote economic growth in the developing world. GSP has been given on the non reciprocal basis. The objective of GSP was to give the development support to poor countries by promoting exports from them into the developed countries. इसके कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए, मैं आपको बता दूंगा इसका आंसर क्या है। Not a very difficult question. सबसे पहली बात तो ये वाला जो पूरा का पूरा आपका प्रावधान है ये यूएसए के द्वारा शुरू किया गया था। ये यूएसए के द्वारा शुरू इसलिए किया गया था, उनका मकसद क्या था, उन्होंने ये कहा था कि मान लीजिए मान लीजिए कि आपको यूएसए के अंदर बेसिकली कुछ चीजों को भेजना है, ठीक है ना। अगर आपको यूएसए के अंदर कुछ चीजों को भेजना है तो उसमें आप क्या करेंगे कि आप यहां पर कुछ कुछ आइटम्स के ऊपर, ये मैंने पूरा नॉर्थ अमेरिका का मैप बना दिया है, सॉरी फॉर दैट, यूएसए केवल इतना ही है। तो अगर आपको कुछ चीजों को यूएसए के अंदर भेजना है तो उसमें कुछ कुछ आइटम्स के अंदर जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनके ऊपर यूएसए क्या है, उनके ऊपर यूएसए किसी प्रकार की ड्यूटी नहीं लगाने वाला है। ये देखिए, the objective of GSP was to give the development support to poor countries by promoting the exports from them into the developed countries, कि आप यहां पर हमारी कंट्री में या फिर अन्य डेवलप्ड कंट्रीज में भी बेसिकली ड्यूटी को हम हटवा देंगे सो that यहां पर आपका जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ सके और आपकी इकोनॉमी को थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके। ये वाली चीज करी गई थी यूएसए के द्वारा। इसमें कई सारी आइटम्स, ऐसा माना जाता है कि अप्रॉक्सीमेटली 5000 के आसपास आइटम्स थी जिनको के, जिनके ऊपर यूएसए ने यहाँ पे कंसेशन दिया था। सो ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पे आपका हो जाएगा गलत, क्योंकि ये यूरोपियन यूनियन का प्रोग्राम नहीं है, यूएसए का प्रोग्राम है। 1 गलत है आपका, 3 ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही है। ये देखिए 1 गलत है और आपका 1 ये भी गलत हो गया, 3 ऑप्शन आपका सही है कि ये 2 एंड 3 ओनली है। It has been given on non reciprocal basis, very very important. आप बेसिकली डेवलपिंग कंट्रीज को यहाँ पे कंसेशन दे रहे हैं। कंसेशन तभी इसको कहा जाएगा अगर आप उनके ऊपर ये कंडीशन नहीं लगा रहे कि आप भी अपनी मार्केट को हमारे लिए ओपन करेंगे, राइट। तो यहाँ पे यूएसए ने कहा कि हम अपनी मार्केट को आपके प्रोडक्ट्स के लिए ओपन कर रहे हैं, बट आपको अपनी मार्केट को हमारे लिए ओपन करने की आवश्यकता नहीं, यानी कि ये नॉन रेसिप्रोकल बेसिस के ऊपर काम करता है। हेंस आपका ऑप्शन नंबर सी सही बन जाता है। इसके बारे में एक दो चीजें मैं आपको और बताना चाहूंगा। सुर्खियों में क्यों था ये, बेसिकली काफी बड़ा विवाद हुआ था, काफी लंबी डिबेट चली थी कि यूएसए ने टर्मिनेट किया था इंडिया का designation as a beneficiary developing nation under the GSP trade programme with effect from fifth June 2019, कि यहां पर इंडिया को अब हम नो लॉन्गर ट्रीट करने वाले हैं as a beneficiary under the GSP. GSP क्या चीज है? ये एक यूएसए का ट्रेड प्रोग्राम है design to promote the economic growth in the developing world by providing preferential duty free entry. ये देखिए फॉर अप टू 4800 प्रोडक्ट्स, यानी कि लगभग 5000 के आसपास चीजें हैं, एंड इसमें एक सौ उनतीस बेनिफिशियरी कंट्रीज और टेरिटरीज को इंक्लूड करवाया गया था। जीएसपी के कामकाज को शुरू किया गया था आज से लगभग 40-45 साल पहले की बात है, on January 1 1976 by the trade act of 1974। ये एक नॉन रेसिप्रोकल बेसिस के ऊपर काम करता है। ऑब्जेक्टिव इसका मैंने आपको समझा दिया है, और बेसिकली मकसद यही था कि आगे जाके यूएसए जो ये वाली कंट्रीज हैं इनको ग्रो करवाने में हेल्प करवाए। लेकिन यहां पर इंडिया को रिसेंटली इसमें से निकाला गया है। 5 जून 2019 की जो डेट है, ये आपको थोड़ा डेट ध्यान रखना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट प्लीज ईयर ध्यान रखिए कि इंडिया को 2019 में से इस पर्टिकुलर जीएसपी सिस्टम में से टर्मिनेट करवा दिया गया था बाय यूएसए। ठीक है, तो आपका सही जवाब है option number C, that is 2 and 3 only. Next question आपके सामने बात करते हैं। ये भी काफी ज्यादा सुर्खियों में रहा था और इस केस में भी आपको कुछ कुछ फैक्ट्स ध्यान रखने होंगे। Which of the following countries are recently put into the currency manipulator list by the US treasury? इस तरह का डायरेक्ट सवाल शायद ना आए बिकॉज ये चीजें काफी टाइम टू टाइम अपडेट होती रहती हैं, it can land into controversy, but आपको कॉन्सेप्ट यहां पे समझना होगा। करेंसी मैनिपुलेटर की लिस्ट क्या होती है, कौन रिलीज करता है और किस किस को इसमें रखा गया है या फिर किस किस को इसमें वॉच लिस्ट में रखा गया है। और देखिए दो चीजें होती हैं। पहली बात तो क्या है कि करेंसी मैनिपुलेटर के केस में पहली चीज क्या होती है कि पहली चीज होती है वॉच लिस्ट, यानी कि किस कंट्री को अभी देखरेख में रखा गया है कि अभी हमने उसको करेंसी मैनिपुलेटर घोषित नहीं किया है।
दूसरी चीज होती है कि भाई हमने तो आपको करेंसी मैनिपुलेटर घोषित कर दिया है कि आपने जो यहाँ पे क्राइटेरिया था उसको मीट कर लिया है और आपके साथ यूएसए को ये लग रहा है कि आप करेंसी मैनिपुलेशन करवा रहे हैं। अब इसमें होता क्या है, देखिए बहुत डेप्थ में जाने की आवश्यकता नहीं, सिंपल सी भाषा में कहूं तो कोई भी अगर कंट्री इस तरीके के काम करती है कि वो यूएसए के अंदर अपने एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए कुछ इस तरीके की इकोनॉमिक ट्रेड प्रैक्टिसेस को फॉलो कर रही है, उस केस में यूएसए उसको करेंसी मैनिपुलेटर का यहाँ पे टैग दे देता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई कंट्री ऐसी है जिसका कि एक्सपोर्ट यूएसए के साथ बहुत ज्यादा है, उस केस में उन, उस कंट्री और यूएसए का जो ट्रेड डेफिसिट है वो काफी बढ़ जाएगा, यूएसए को नुकसान होगा। तो स्वाभाविक सी बात है कि उस केस में यूएसए उस कंट्री को करेंसी मैनिपुलेटर की लिस्ट में डाल देगा। अब इसमें क्या होता है कि तीन चार क्राइटेरियाज होते हैं जो कि फॉलो करने होते हैं। अगर तो उसमें से एक या दो क्राइटेरिया फॉलो हो रहे हैं तो उसको वॉच लिस्ट में रख देते हैं। अगर तीन चार क्राइटेरिया सारे फॉलो हो रहे हैं तो उसको सीधा सीधा करेंसी मैनिपुलेटर घोषित करवा दिया जाता है। नाउ इंडिया को यहां पे वॉच लिस्ट में रखा गया है और ये दो बार इसकी रिवीजन हुई है, यानी कि पिछले साल के ऑलमोस्ट एंड की बात थी जब ट्रंप की सरकार थी, उन्होंने भी इसको करेंसी मैनिपुलेटर की वॉच लिस्ट में रखा था और उसके बाद जब बाइडेन गवर्नमेंट आई तो ये होपफुल था कि इंडिया को शायद वॉच लिस्ट में से हटा दिया जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और अभी भी इंडिया वॉच लिस्ट में ही रखी गई है। लेकिन यहाँ पे ये वाली जो दोनों कंट्रीज हैं, वियतनाम और आपका जो स्विट्जरलैंड है, ये दोनों की दोनों कंट्रीज को यूएसए ने करेंसी मैनिपुलेटर की लिस्ट में डाला हुआ है। ये देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, currency manipulator list, not the watch list. It is asking कि मैनिपुलेटर घोषित कर दिया गया है, तो उस केस में वन एंड टू आपका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब बन जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा जो काम है यूएस ट्रेजरी के द्वारा किया जाता है और इसने स्विट्जरलैंड और वियतनाम को लेबल किया है करेंसी मैनिपुलेटर, और भी कुछ कुछ नाम है ताइवान, थाईलैंड एंड इंडिया, जिनको कि वॉच लिस्ट में ऐड किया गया है। तो इनको अभी तक घोषित नहीं किया गया है, लेकिन इनको भी वॉच लिस्ट में ऐड कर दिया गया है। अगर कल को लगता है, अगर तो ये कुछ करेक्टिव मेजर्स लेंगे ताइवान, थाईलैंड, इंडिया इन चीजों को ठीक करने के लिए, तो इनको निकाला जाएगा और इनको एक नॉर्मल कंट्री की तरह ट्रीट किया जाएगा। अगर ये नहीं लेंगे तो इनको यहां से उठा करके करेंसी मैनिपुलेटर की लिस्ट में डाला जा सकता है, राइट। इसमें दो तीन क्राइटेरिया क्या है कि current countries must at least have a 20 billion plus bilateral trade surplus with the USA, यानी कि इंडिया और यूएसए के बीच में जो आपका ट्रेड सरप्लस है वो 20 बिलियन से ज्यादा हो, फॉरेन करेंसी इंटरवेंशन 2% से ज्यादा हो जीडीपी का, global current account surplus exceeding 2% of GDP. ये सब क्राइटेरियाज हैं, नॉट वेरी रेलेवेंट। ये दो तीन आपको बेंचमार्क याद रखने होंगे कि इसमें एक तो ट्रेड सरप्लस की बात होती है, एक इसमें फॉरेन करेंसी इंटरवेंशन की बात होती है और इसमें ग्लोबल करंट अकाउंट सरप्लस की बात होती है। इन सब चीजों के बेसिस पर ये चीजें यहां पर कही जाती हैं। But again as I have told you कि सवाल जिस तरीके से हमने फ्रेम किया है इस तरीके से UPSC में नहीं आएगा, बिकॉज ये चीजें डायनामिक होती हैं, बदलती रहती हैं समय के हिसाब से, इसलिए इस तरह का सवाल नहीं आएगा। ये पूछा जा सकता है कि करेंसी मैनिपुलेटर कौन घोषित करता है, ठीक है, और ये पूछा जा सकता है कि करेंसी मैनिपुलेटर घोषित करने के लिए जो क्राइटेरिया होता है, जो आपके बेंचमार्क होता है, वो क्या होता है, राइट।
अगला सवाल, question number 6, this is also very very good question, काफी सुर्खियों में था, specially because of the pandemic COVID nineteen. Consider the following statements about the US visa and choose the incorrect statement. H1B visas are predominantly granted to workers in the agriculture sector. I think यहीं पे आपको आइडिया लग गया होगा कि H1B visa, कई सारे लोग हैं जो कि आपके जानकार होंगे, आपको मालूम होगा कि H1B visas agriculture sector के लिए इशू नहीं करवाए जाते हैं, तो यही आपका इनकरेक्ट है। किसके लिए होता है बताऊंगा। L1 visas की बात हो रही है, they allow companies to transfer highly skilled workers to USA for a period of up to 7 years. H2B visas allow food and agricultural workers to seek employment in the USA. J1 visas is for student on the work study summer program. बिल्कुल सही बात है, B, C और D यहाँ पे ट्रू है, ऑप्शन नंबर 1 यहाँ पे फॉल्स है, that is the odd one out, और यही आपका सही जवाब है। सुर्खियों में क्यों था? बिकॉज पिछले साल जब कोविड नाइनटीन की महामारी आई तो ये कहा गया खास रूप से ट्रंप सरकार के द्वारा, जो कि थोड़ा सा इस चीज को लेकर काफी ज्यादा उन्होंने स्ट्रॉन्ग एक्शंस लिए, उन्होंने क्या कहा कि हम फॉरेन वर्कर्स के कई सारे जो प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, जो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, उनको हम लोग यहाँ पे सस्पेंड करने वाले हैं। तो उन्होंने कई सारे एच वन बी वीजाज जो कि लाइन में लगे हुए थे उनको आगे बढ़ने नहीं दिया। तो एच वन बी वीजा क्या चीज है? ये एक नॉन इमिग्रेंट वीजा है that allows the various US companies to employ graduate level workers in the speciality occupations. ध्यान क्या रखना है कि इसमें ये यूएस कंपनीज ऑफर करती हैं, ये ना, ये नहीं सोचना कि इंडियन कंपनीज लेके देती हैं। ये जो आपका पूरा का पूरा प्रोग्राम है ये यूएस कंपनीज के द्वारा ऑफर किया गया है। अगर ये नहीं होगा तो इंडिया के लोग बाहर नहीं जा पाएंगे, ठीक है। हेंस आपका स्टेटमेंट नंबर 1 इनकरेक्ट है। किन लोगों के लिए होता है? ग्रेजुएट लेवल लोगों के लिए होता है, यानी कि मिनिमम ग्रेजुएशन होनी चाहिए और स्पेशलिटी ऑक्यूपेशन में उनको रखा जाएगा। ये एच वन बी वीजा उनके लिए होता है। एल वन वीजा बता दिया है मैंने, हाईली स्किल्ड वर्कर के लिए होता है फॉर अप टू 7 इयर्स, इनका पीरियड ज्यादा होता है। एच वन बी वीजा का पीरियड कम होता है, इसको एक्सटेंड कराना पड़ता है। एच टू बी वीजा जो है फूड एग्रीकल्चर वर्कर के लिए होते हैं for seeking employment in the USA, और जे वन वीजा आपके होते हैं वर्क स्टडी समर प्रोग्राम के लिए, ठीक है। ध्यान रखिएगा चारों वीजा की कैटेगरी बस इतना ही इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा और जानकारी आपके लिए रेलिवेंट नहीं है। Next question, question number 7, very very simple question, UPSC में सवाल पूछा जा चुका है। ये जो आपका joint comprehensive plan of action है ये किससे संबंध रखता है? India nuclear deal, Iran nuclear deal, Iraq nuclear deal, North Korea nuclear deal. दोस्तों सिंपल सा जवाब है, ईरान न्यूक्लियर डील है ये। आज से काफी साल पहले, इनफैक्ट उस टाइम पे जहां तक मुझे याद है ओबामा की सरकार थी और इस पर्टिकुलर डील को साइन किया गया था between Iran and something called as P five plus one. P five क्या चीज है आपको मालूम होगा, जो आपके यूएनएससी के 5 परमानेंट मेंबर्स हैं। कौन से कौन से सर? रशिया है, चाइना है, यूएसए है, फ्रांस है और आपका यूके है। ये वाले जो आपके 5 परमानेंट मेंबर्स हैं, प्लस वन में क्या था? प्लस वन में आपका आया था जर्मनी। तो ये 6 कंट्रीज एक तरफ और ये आपकी ईरान की कंट्री एक तरफ, इन्होंने मिलकर समझौता किया था कि ईरान जो है वो आगे जाके अपनी न्यूक्लियर स्टॉक पाइल को एनरिच नहीं करने वाला है, यानी कि वो ज्यादा अब न्यूक्लियर स्टॉक पाइल नहीं बनाने वाला है। लेकिन ये चीज ऑलमोस्ट एक तरीके से तहस नहस हो गई थी when Trump came into the power. उन्होंने इस डील को खारिज कर दिया था और अब फिर से इस डील को चलाने की बातचीत करी गई है अंडर दी बाइडन गवर्नमेंट। ये थोड़ी सी आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस है between the Republicans and Democrats, जिसमें हमें जाने की आवश्यकता नहीं है। बट हाँ, ट्रंप गवर्नमेंट ने कहा कि हम इसको फॉलो नहीं करेंगे, ठीक है, और उसके बाद जो आगे जाके आपका बाइडन गवर्नमेंट ने कहा कि हम इसको रिस्टोर करने की, यानी कि हम इसको बहाल करने की कोशिश फिर से करने वाले हैं। तो ये वाला जो joint comprehensive plan of action, इसका टेक्निकल नेम है, लेकिन इसको कभी कभार P five plus one deal भी कहा जाता है। ये देखिए, Iran has recently resumed 20% uranium enrichment at its sensitive Fordow nuclear facility, a major step away from a 2015 nuclear deal stuck with world powers. ये देखिए 2015 में हुई थी, I was very correct. Obama की गवर्नमेंट थी 2016 तक, यहाँ पे बराक ओबामा प्रेसिडेंट थे यूएसए के, और अब जो है आपके जो प्रेसिडेंट हैं वो बाइडन है। तो इसीलिए क्योंकि दोनों बिलोंग करते हैं डेमोक्रेट्स को, इसलिए बातचीत चलाई गई है इसको दोबारा से रिवाइव करने की। The Iran nuclear deal signed between P5 plus Germany, ध्यान रखिएगा, and the EU in 2015, EU को भी इसमें इंक्लूड कर लेना, मैं आपको बताना भूल गया, EU भी यहाँ पे बीच में था। P5 आपके पांच परमानेंट मेंबर्स हैं। डील का मकसद वही है कि ईरान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है हम उसको कर्ब करना चाहते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है question number eight, very very in news, इसको लेके सवाल आने के बहुत चांसेस हैं। Consider the following statements about the Havana syndrome. तो हवाना सिंड्रोम को लेके बातचीत कर लेते हैं दोस्तों। हवाना सिंड्रोम आज से कुछ साल पहले न्यूज में आया था। ये देखिए 2016 की ये बात है, ये स्टेटमेंट पहली बात बिल्कुल सही है। It was first experienced by the USA State Department personnel who were based in 2000, who were based in Cuba in 2016. आपको मालूम होगा कि वेस्टर्न हेमिस्फीयर में अगर कोई देश है जो कि कैपिटलिज्म को फॉलो नहीं करता है वो क्यूबा है। नाउ यूएसए के कई सारे यूएसए के संबंध क्यूबा के साथ बहुत अच्छे नहीं हैं। यूएसए के कई सारे जो यहाँ पे डिप्लोमेट्स हैं या कई सारे जो पर्सोनल हैं जो कि क्यूबा में डिप्लॉयड थे, वो जब क्यूबा होकर आए उसके कुछ साल के बाद उनको कुछ कुछ सिम्टम्स देखने को मिले जो कि डॉक्टर्स को समझ नहीं आ रहा था कि सिम्टम्स किस चीज के साथ संबंध रखते हैं। ये वाले जो सिम्टम्स थे इसको उन्होंने शुरू में क्या कहने, क्या कहा जाने लगा, इसको कहा जाने लगा mystery illness. This was initially called as the mystery illness. और क्योंकि ये चीज पहली बार क्यूबा में देखने को मिली थी तो क्यूबा का शहर जो हवाना है उसके नाम पर इसको नामित कर दिया गया। नाउ ये चीज सुर्खियों में कई बार आई, इस बार भी सुर्खियों में आई क्योंकि रिपोर्ट सामने आई थी पिछले साल के एंड की बात है, आई थिंक नवंबर दिसंबर की बात है, रिपोर्ट सामने आई थी रिगार्डिंग दी हवाना सिंड्रोम। उसके बाद आपको ध्यान होगा जो यूएस की उपराष्ट्रपति हैं जिनका नाम है कमाला हैरिस, उन्होंने भी यहां पर जब वो वियतनाम के दौरे पर गई थी तब उनको लेकर भी यहां पर थोड़ी चिंता जताई गई थी कि कहीं कमाला हैरिस तो यहां पर हवाना सिंड्रोम से अफेक्ट नहीं हो सकती हैं। उसके बाद ये आज ही की न्यूज़ है जब ये भी सामने आई है कि हवाना सिंड्रोम से पीड़ित एक व्यक्ति हमें इंडिया में भी देखने को मिला है। तो ये चीज़ें काफ़ी ज़्यादा चर्चा में चल रही हैं, सवाल आने के काफ़ी चांसेस हैं। ये चीज़ बिल्कुल सही है कि ये पहली बार यूएसए का जो स्टेट डिपार्टमेंट है कि जो पर्सोनल है who were based in Cuba, उन्होंने पहली बार इसको अनुभव किया था। The syndrome is associated with the ultraviolet radiation, तो जी नहीं, ये बेसिकली संबंध रखता है माइक्रोवेव रेडिएशन के साथ। तो ऐसा माना जाता है कि क्यूबा में कुछ एंटी यूएसए एलिमेंट्स ने शायद कुछ यूएस के पर्सोनल को टारगेट करने के लिए माइक्रोवेव रेडिएशन का इस्तेमाल किया था, इसीलिए इसको यहाँ पे हवाना सिंड्रोम कहा गया है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। ये देख लीजिए, recently two US officials have shown symptoms of mystery illness. ध्यान रखिए इसको मिस्ट्री इलनेस भी कहा जाता है क्योंकि समझ नहीं आता कि कैसे हुई है। ये केवल एक अंदाजा है, अभी तक ये कंफर्म नहीं किया गया है कि ये शायद डायरेक्टली माइक्रोवेव रेडिएशन से ही हो, लेकिन जो रिपोर्ट सामने आई थी 2020 के एंड की बात है, ये रिपोर्ट पेश करी थी नेशनल अकेडमीज ऑफ साइंसेज ने, उन्होंने यहाँ पे नतीजा निकाला था कि यूएसए की माइक्रोवेव रेडिएशन का इस्तेमाल किया गया है to be the plausible cause of the Havana syndrome. Plausible बोला है, ये अभी श्योर नहीं हुआ है। सिम्टम्स में क्या है, कई सारी चीजें आती हैं, सर दर्द होता है, डिजीनेस, चक्कर आते हैं, थकावट महसूस होती है, एंग्जाइटी होती है, रेस्टलेसनेस होती है, नोजिया होता है, कॉग्निटिव डिफिकल्टीज होती हैं एंड मेमोरी लॉस होता है ऑफ वेरिंग सेवेरिटी, यानी कि याददाश्त जाने की प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिलती है। तो ये चीजें क्योंकि किसी और बीमारी के साथ मेल नहीं खाती, इसीलिए इसको मिस्ट्री इलनेस भी कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, पिछला साल वैसे कई सारी मिस्ट्री इलनेसेस से हमने देखा, इंडिया में भी हमें कई सारी बीमारी देखने को मिली। इस साल भी हमें यूपी में देखने को मिला था कि अभी जस्ट एक महीना पहले की बात है कि यूपी में काफी सारे बच्चों की मृत्यु हो रही थी। वी कुड नॉट अंडरस्टैंड कि ऐसा क्यों हो रहा है। पिछले साल एलुरु में भी हम देखने को मिला था, इन आंध्र प्रदेश की कई सारे लोग वहां पे मर रहे हैं। पहले कहा गया पानी की वजह से, फिर कहा गया किसी और वजह से। तो ये चीजें आपको देखने को मिलती हैं। ये जो ऐसी बीमारियां हैं इसको लेकर सवाल आने के काफी चांसेस बनते हैं, ध्यान रखिएगा। Consider the following statements about the annual Special 301 report. It is prepared annually by the Office of the USTR. Under this report, India continues to be on the priority watch list for lack of adequate intellectual property rights protection and enforcement. ये कोई नई बात नहीं है, इंडिया आज से आठ साल पहले भी प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में था और इसको लेकर आई थिंक UPSC क्वेश्चन पूछ भी चुका है। स्पेशल 301 की जो रिपोर्ट है, अगेन ये भी आपका यूएसटीआर यानी कि जो यूनाइटेड स्टेट्स का ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव है उसके द्वारा ही रिपोर्ट निकाली जाती है। ये बेसिकली उन कंट्रीज की यहाँ पे रिपोर्ट निकालता है, ये देखता है कि कौन सी कौन सी कंट्रीज में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को लेकर जो प्रोटेक्शन के कानून और पॉलिसीज हैं वो कितने ज़्यादा स्ट्रांग हैं। तो इन्होंने कहा है कि इंडिया के आईपी राइट्स को लेकर, जो प्रोटेक्शन को लेकर और एनफोर्समेंट को लेकर जो कानून और पॉलिसीज हैं वो ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, वो यहाँ पर एडिक्वेट नहीं है, वो यहाँ पे पर्याप्त नहीं है, इसीलिए इंडिया को प्रायोरिटी वॉच लिस्ट के अंदर रखा गया है। हेंस आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसमें सवाल ज्यादा आने का स्कोप नहीं है।
इसमें बेसिकली क्या है कि दो तरह की कंट्रीज होती हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पे क्या है कि पहले तो आपका डाला गया है प्रायोरिटी फॉरेन कंट्रीज, ठीक है। The report includes a list of priority foreign countries which are judged to have inadequate intellectual property laws, these countries may be subject to sanctions, यानी कि इनके ऊपर यूएसए सैंक्शन लगाएगा। सैंक्शन लगाने का मतलब क्या है कि यूएसए इनके साथ व्यापार नहीं करेगा, ठीक, किसी प्रकार का व्यापार नहीं करेगा। इसके बाद रिपोर्ट बोलती है कि there is something called as priority watch list and a watch list containing countries whose intellectual property regimes are deemed of concern, यानी कि यहां पर चिंता का विषय है। तो इंडिया को प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में डाला गया है। तो ये आपका तीन तरह की कंट्रीज होगी, आई एम सॉरी, पहला प्रायोरिटी फॉरेन कंट्रीज, दूसरा प्रायोरिटी वॉच लिस्ट कंट्रीज, तीसरा वॉच लिस्ट कंट्रीज, ठीक है। ऑब्जर्वेशंस क्या क्या आई थी इंडिया के लिए कि India continues to be on the priority watch list for lack of adequate IP rights protection. India ने प्रोग्रेस तो किया है लेकिन अभी तक कुछ पुराने चैलेंजेस को सॉल्व नहीं किया है। तो ये थोड़ा सा आपको बोलना चाहूंगा कि यूएसए यहाँ पे शो करता है कि हम लोग पूरे दुनिया के लिए रिपोर्ट्स निकालते हैं, बट बेसिकली यूएसए को जहां लगता है कि उनकी इकोनॉमी को फायदा नहीं हो रहा तो उनको वो इस कंट्रीज की लिस्ट में डालता रहता है। यूएसए की कई सारी महंगी महंगी दवाइयां हैं जिनको कि इंडिया की सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इनको हम इंडिया में पेटेंट होने की इजाज़त नहीं दे सकते हैं, क्योंकि इस केस में बहुत रॉयल्टी देनी पड़ेगी और इंडिया एक गरीब देश है, इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, तो यहाँ पे दवाइयाँ हमें गरीब लोगों तक पहुँचानी पड़ती हैं। उस केस में हम यहाँ पर यूएसए के द्वारा जो दी गई दवाइयां हैं उनका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली यूएसए इस चीज़ को पॉजिटिवली नहीं लेता है और इसीलिए इंडिया को प्रायोरिटी वॉच लिस्ट में रखा गया है। तो ये मेन कंसर्न दवाइयों का आता है जहां पर कई सारी जो आईपी राइट्स को लेकर बातचीत करी जाती है। तो ये सवाल ऑलरेडी UPSC मेंस में पूछा गया है 2013 का, आप जाके चेक भी कर सकते हैं। हेंस आपका सही जवाब यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी होगा। आगे बढ़ते हैं, we will discuss about in detail when mains की बारी आएगी। क्वेश्चन नंबर टेंथ आपके सामने है, ये भी ऑलमोस्ट वैसी ही चीज है। Which of the following countries are sanctions under the countering America's adversaries through the sanctions act, इसको पॉपुलरली काटसा भी कहा जाता है। अब ये भी वैसी चीज है जो कि यूएसए अपने मतलब के लिए करता है। देखिए ध्यान से क्या होता है कि मान लीजिए यूएसए की किसी कंट्री के साथ बनती नहीं है, ठीक है, तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम उदाहरण ले लेते हैं, यूएसए का किसके साथ संबंध अच्छे नहीं है, रशिया के साथ संबंध उतने अच्छे नहीं है। अब मान लीजिए कोई यहाँ पर तीसरी कंट्री आ गई, यूएसए और रशिया की आपस में नहीं बनती है, इंडिया जाके रशिया के साथ कोई डील कर लेता है डिफेंस के क्षेत्र में, हमने रशिया से कोई बहुत बड़ा वेपन खरीद लिया, तो यूएसए इंडिया के ऊपर सैंक्शंस लगाएगा। ये इस पूरी चीज का कॉन्सेप्ट है। अब इसमें ऑब्वियसली यूएसए इंडिया के ऊपर सैंक्शंस नहीं लगा सकता बिकॉज यूएसए और इंडिया आपस में काफी अच्छे दोस्त हैं और इंडिया केवल रशिया से ही हथियार नहीं खरीदता बल्कि इंडिया यूएसए से भी काफी हथियार खरीदता है, तो कहीं ना कहीं हम यूएसए को काफी फायदा करवाते हैं, इसीलिए इंडिया के ऊपर सैंक्शंस नहीं लगाए गए हैं। लेकिन अब इसमें बेसिकली क्या कहा गया है कि इसमें कौन सी कौन सी कंट्रीज आती हैं जिसके साथ अगर आप लोग कोई संबंध रखते हैं तो हम आपके ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे। इसमें रशिया आती है, इसमें दोस्तों आती है ईरान और इसमें बेसिकली आती है आपकी नॉर्थ कोरिया। ये तीन कंट्रीज प्रमुख रूप से हैं। अगर इनके साथ कोई तीसरा देश आके संबंध रखने की कोशिश करता है तो यूएसए उसके ऊपर काटसा के तहत यहां पर सैंक्शंस को लगा सकता है। इंडिया ऑब्वियसली काफी स्मार्टली खेलता है बिकॉज हमारी जो पॉलिसी है, नॉन अलाइनमेंट कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, ये पहले हमारी पॉलिसी थी। हमारी जो पॉलिसी है वो बेसिकली स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी की है। अगर आपने सुना होगा international relations में India basically follows a policy of strategic autonomy, यानी कि हम यूएसए को इंडिपेंडेंटली देखते हैं, रशिया को इंडिपेंडेंटली देखते हैं। हमें इससे कोई मतलब नहीं कि यूएसए और रशिया आपस में लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं, we don't really bother about that. Similarly Iran के साथ हमारा जो तेल का व्यापार है वो काफी ज्यादा लंबा चल रहा है। ईरान के साथ हमने चाबहार पोर्ट की डील को साइन किया। वी डू नॉट बॉदर कि यूएसए ईरान के बीच में क्या चल रहा है, बिकॉज हम लोग फॉलो करते हैं पॉलिसी ऑफ स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी। ये हमारा जो गुजराल डॉक्ट्रिन थी उसने भी यही कहा था, और उसके बाद जो हमारी इवन जो नेहरू की पॉलिसी थी उसने भी इसी चीज को फेवर किया था। तो यहाँ पर anyways I have gone off track, बात कर लेते हैं कि इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या है। ईरान के ऊपर जी हाँ, रशिया के ऊपर जी हाँ, नॉर्थ कोरिया के ऊपर जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। इराक के साथ ऐसा कुछ नहीं है बिकॉज इराक में तो वैसे ही अब यूएसए और इराक के संबंध ठीक हो चुके हैं। तो यूएसए ने रिसेंटली वार्न इसलिए किया था बिकॉज इंडिया, आपको मालूम होगा, जो air defence system, one of the most powerful air defence system S four hundred को लेने की बातचीत चलाई गई है विद रशिया। और काटसा का मतलब यही है कि वेनेवर ये उसको तब इस्तेमाल किया जाएगा अगर आप लोग ईरान, रशिया और नॉर्थ कोरिया के साथ किसी प्रकार का संबंध रखते हैं। तो अप्रत्यक्ष रूप से इन कंट्रीज को टारगेट करने की बातचीत करी गई है, राइट। तो हेंस आपका सही जवाब क्या है, option number B, one three and four. अगले सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं, EU UK trade and cooperation agreement. इसका भी आपको थोड़ा एसेंस बता देता हूं। ये सवाल वैसे उतना रेलेवेंट नहीं है, शायद ना पूछा जाए बिकॉज ये बहुत ही ज्यादा इंटरनल क्वेश्चन है between EU and UK. India के ऊपर इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं है। आपने सुना होगा something called as Brexit, right. किस तरीके से ब्रिटेन ने अपने आप को यू, यूरोपियन यूनियन के बीच में से निकलवाया। नाउ उसको अब महसूस हुआ कि हमसे गलती हो गई, तो उन्होंने उसके बाद ब्रेक्सिट के बाद एक इनफॉर्मल डील कर ली। इनफॉर्मल डील क्या है, एक तरीके का ये एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट है between the EU, between the Euratom and the UK. बिल्कुल सही बात है कि ये इन तीनों ने मिलकर के आपस में एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को साइन कर लिया है कि ठीक है, हमने अपने आप को ईयू में से निकलवा लिया है, लेकिन हम आपके साथ व्यापार करने में अभी भी इंटरेस्टेड हैं। तो इस चीज को एफटीए कहा गया है बिटवीन द टू यूनिट्स कहूंगा मैं, यूके को भी एक यूनिट बोलता हूं और ईयू को भी एक यूनिट बोलता हूं, ठीक है। It applies provisionally from 1st January 2021 when the Brexit transition period ended before formally entering into force on 1st May 2021. बिल्कुल सही बात है, ये जो है प्रोविजनली इसको 1 जनवरी 2021 से ही शुरू करवा दिया गया था before formally entering into force on 1st May 2021. इसके बारे में बहुत डेप्थ में जाने की आपको आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, बस इतना ध्यान रखिएगा कि ब्रेक्सिट का जो एक बहुत ही बड़ा इवेंट हुआ था जिसको कि दुनिया की इकोनॉमीज फॉलो कर रही थी, this is basically a post Brexit deal between EU and UK. तो ब्रेक्सिट के खत्म होने के बाद आपसी आर्थिक संबंध बनाने के लिए इस पर्टिकुलर समझौते को साइन किया गया था।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ आपके सामने है, जिसमें कि हम बात कर रहे हैं with reference to India's international trade relation, that is BTIA, bilateral trade and investment agreement, popularly called as BTIA. It is related to which of the following countries या फिर ऑर्गेनाइजेशन। ये देखिए, ये बेसिकली आपका संबंध रखता है with the organisation of European Union, ठीक है ना, इंडिया एंड ईयू। इसमें जापान, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया नहीं आते हैं। काफी लंबे टाइम से बातचीत चल रही है, आई थिंक लगभग पंद्रह साल होने को आए हैं, लेकिन अभी तक इंडिया और ईयू के बीच में कोई फ्री ट्रेड अग्रीमेंट को साइन नहीं किया गया है because of various differences. Basically EU क्या बोलता है? ईयू ये बोलता है कि इंडिया में ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है। ईयू क्या बोलता है कि इंडिया में जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की प्रोटेक्शन है वो उतनी सही नहीं है। तो because of these practices, because of these things, EU ने अभी तक इस डील को साइन नहीं किया गया। कुछ और छोटी मोटी चीजें भी हैं, फॉर एग्जाम्पल सैनिटरी मेजर्स जिसको हम बोलते हैं, डब्ल्यूटीओ के तहत आता है। फॉर एग्जाम्पल चाइल्ड लेबर के आरोप लगाए गए हैं कई बार, for example phyto sanitary measures के आरोप लगाए गए हैं। तो ये कुछ कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो कि ईयू ने उठाए हैं, लेकिन अभी तक इन मुद्दों को रिजॉल्व नहीं किया गया है, जिसके चलते बीटीआईए अभी तक साइन नहीं किया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, on June 2007 India and EU began negotiations on a broad based BTIA in Brussels, Belgium. ठीक है, India and EU expect to promote bilateral trade by removing barriers to trade in goods and services and investments across all sectors of economy. Both parties believe कि a comprehensive, ambitious agreement which is considered on WTO rules would open new markets. लेकिन अभी तक दोस्तों अनफॉर्चुनेटली अभी तक ऐसा हुआ नहीं है। ध्यान क्या रखना है कि बीटीआईए इंडिया और ईयू के बीच में साइन करने की बातचीत चलाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको लेकर भी हमने एक अलग से वीडियो बनाई थी। Tamil Nadu is recently inked for creating green energy island with which of the following countries? Very very simple question दोस्तों, डेनमार्क जो कि इंडिया का इकलौता ग्रीन स्ट्रैटेजिक पार्टनर घोषित किया गया है, इसके साथ तमिलनाडु की जो राज्य सरकार है वो मिलकर के क्या बना रही है? Green energy island. Green energy island का मतलब क्या है? आपने सुना होगा something called as offshore wind turbines. ये जो ऑफशोर विंड टर्बाइंस है, यानी कि ऐसी विंड टर्बाइंस जिनको कि समुद्र में लगाया गया है, उन टर्बाइंस को अब किसके ऊपर लगाया जाएगा? एक फ्लोटिंग आइलैंड के ऊपर लगाया जाएगा। ये वाला जो फ्लोटिंग आइलैंड है कहां बनाया जाएगा? ये गल्फ ऑफ मन्नार के इलाके में बनाया जाएगा, जो कि रामेश्वरम के पास पड़ता है। इसके ऊपर आप लगाएंगे बड़े बड़े विंड टर्बाइन। सबसे बड़ा फायदा क्या है कि ये फ्लोटिंग आइलैंड है, यानी कि जैसे जैसे हवा का रुख बदलता रहेगा वैसे वैसे आप इसका भी डायरेक्शन बदल सकते हैं, सो that आपकी विंड की जो हार्नेस करने की कैपेसिटी है उसको आप ज्यादा इस्तेमाल कर सकें। ये चीज कहां बनाई जा रही है? गल्फ ऑफ मन्नार में बनाई जा रही है। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने साइन किया है डेनमार्क के साथ, और शुरुआती टाइम पे ऐसा कहा जा रहा है कि इसमें चार से लेकर दस गीगावाट तक की कैपेसिटी भी आपकी निकाली जा सकती है। ये इंडिया में पहला ग्रीन एनर्जी आइलैंड होगा। डेनमार्क ने ऑलरेडी एक ग्रीन एनर्जी आइलैंड को स्थापित करने की बात करी थी। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि वो वाला एरिया कौन सा था जहां पे डेनमार्क एक ग्रीन एनर्जी आइलैंड को बनाने की बातचीत कर रहा था। इनफैक्ट वो वाला जो आइलैंड है वो काफी बड़ा है, almost the size of many many football fields, ठीक है ना। तो ये वाला आइलैंड काफी छोटा है जो इंडिया में बनेगा, ये कम पावर को निकालेगा, बट हाँ वो वाला काफी बड़ा आइलैंड जो कि हम बनाने की बातचीत डेनमार्क ने अपने लेवल पे करी है, राइट। तो दोस्तों ये था आपकी आज की वीडियो के कुछ कुछ चीजें इंडिया और वेस्ट से जुड़ी हुई, हमने काफी सारी चीजों को डिस्कस किया है। I give you lots of extra knowledge also, I hope आपको वो काम आए आने वाले UPSC एग्जामिनेशन में। फिलहाल के लिए इतना ही। जाने से पहले आपको रिमाइंड करवा दूं कि अगर आप लोग स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं और Unacademy से पढ़ना चाहते हैं तो ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हुए रविवार को इस कॉम्बैट में हिस्सा ले सकते हैं, जिसमें कि अगर आप लोग के ये वाले रैंक्स आते हैं तो आपको ढेर सारे इनाम मिल सकते हैं। इसके अलावा आप लोग यहाँ पे फ्री टेस्ट सीरीज में भी हिस्सा ले सकते हैं। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.